स्वागत है आपका इंग्लिश लिटरेचर CASTLE चैनल पे। आज हम William Caxton के बारे में बात करेंगे। जी हाँ, ये merchant रह चुके हैं, डिप्लोमेट रह चुके हैं, राइटर और प्रिंटर। क्या खास बात है इनकी? जन्म इनका England में हुआ, केंट में, और 16 साल की उम्र में ये लंदन आ गए थे। वहाँ ये काम करने लगे merchant के अंडर। काफ़ी इन्होंने जर्मनी में ट्रैवल किया और ये इनके ज़िंदगी का एक टर्निंग पॉइंट रहा कि जर्मनी में सबसे पहला प्रिंटर बन रहा था, वहाँ पे इन्होंने प्रिंटिंग करना सीखा और इन्होंने England की पहली, यानी क्या कहें तो पहली इंग्लिश किताब जो है प्रिंट करी इंग्लिश में, और उसका नाम था the Recal of Histories of Troy. ये बुक जो हुई प्रिंट हुई 1475 में बर्गीज में, जिसको आज की तारीख में बेल्जियम कहा जाता है। तो William Caxton ही वो पहले इंसान थे जिन्होंने इंग्लिश में कोई किताब पब्लिश करी, छापी। ये देखिए, आप देख सकते हैं पेंटिंग में कि कैसी टेक्नोलॉजी उस ज़माने में होती थी। और इन्होंने लंदन में पहली प्रिंटिंग press बनाई। छोटी किताबों में इन्होंने अलग-अलग किताबें छापी और कैंटरबरी टेल्स का जो फर्स्ट एडिशन है वो भी इन्होंने ही इनकी press में छपा था। तो ये सब बहुत इंपॉर्टेंट बातें हैं। इन्होंने और भी बुक्स छापी जिसमें ट्रांसलेशन आती है, फ्रेंच हो, लैटिन हो या डच लिटरेचर के वर्क्स हो, उनको इंग्लिश में ट्रांसलेट करके उनको भी छापा इन्होंने। और इन्हीं की मशीन और प्रिंटिंग press की मदद से ज़्यादा से ज़्यादा लोगों में इंग्लिश और मिडल इंग्लिश जो है वो प्रसिद्ध हुई और मॉडर्न इंग्लिश का जन्म हुआ इन्हीं के हेल्प की मदद से। तो बहुत ही इम्पोर्टेंट शख्सियत, पहले इंसान जिन्होंने इस्तेमाल किया, और यही कारण है कि उनकी मृत्यु होने के बाद उनको खास जगह दी गई, उनको उनके एपिटेफ पे लिखा गया है वेस्टमिंस्टर एबी में, वाइट स्टोन में लिखा गया है इस बात को। पोइट्स कॉर्नर में इनको जगह मिली कि यही वो इंसान है जिन्होंने सबसे पहले प्रिंटिंग press बनाई। उनके मेमोर में, उनकी याद में इसको कहा गया है कि इन्होंने England के लोगों को ज़ुबान दी, उनकी आवाज़ को आगे बढ़ाया और इन्हीं के वर्क को लोगों ने फिर आगे बढ़ाया और बढ़िया ज़्यादा प्रिंटिंग प्रेसेस बनने लगी। तो बहुत ज़्यादा कॉम्पिटिटिव एग्जाम में पूछा जाता है और पता भी होना चाहिए। आज के लिए इतना ही। Thanks for listening.